दोस्तों, suzlon energy की बात करें, स्टॉक के अंदर आज फिर से लोअर सर्किट लग गया। अब देख सकते हो कि पिछले दो ट्रेडिंग सेशन से लगातार लोअर सर्किट लग रहा है और 10% की गिरावट हो चुकी है। ऐसे में लोगों को काफ़ी ज़्यादा टेंशन हो रहा है, क्या स्टॉक फिर से नीचे आ जाएगा, क्या इस समय स्टॉक से निकल जाना चाहिए। वैसे अगर आप देखें तो कोई भी स्टॉक जब लगातार दौड़ता है उसके बाद में प्रॉफिट बुकिंग तो आती है। अब suzlon energy का स्टॉक जो लगातार दौड़ रहा था, एट रुपीज़ से इसने दौड़ना शुरू किया, काफ़ी तेज़ी से दौड़ा, एक तरफा दौड़ा, बीच बीच में थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग जरूर आई। अब ज़्यादा इस स्टॉक दौड़ चुका है तो ऐसे में प्रॉफिट बुकिंग तो आनी थी, लेकिन ये प्रॉफिट बुकिंग कहाँ तक होगी और क्या फिर से एक एंट्री का मौका मिलेगा। वैसे तो उनके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है जो अभी तक suzlon energy में निवेश नहीं किए, तो उनके लिए डिप में खरीदारी का मौका भी निकल के आ रहा है। मार्केट एक्सपर्ट का क्या कहना है इस समय सुजलॉन को लेकर और आगे की क्या रणनीति होगी सुजलॉन की, वो समझने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। इसके अलावा सरकार ने जो एक डिसीजन लिया है वो थोड़ा सा चौंकाने वाला है, क्या है वो फैसला उसको भी समझने की कोशिश करेंगे और क्या इस समय सुजलॉन में एक लॉन्ग टर्म का नजरिया लेकर निवेश किया जाए। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस पी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले बाज़ार की बात करें तो आज बी एस ई सेंसेक्स ने काफ़ी अच्छी तेज़ी बताई है। 66,023 के स्तर पे क्लोजिंग थी। तो अब आप देख ही सकते हो कि बाजार ने फिर से 66,000 के स्तर को छुआ है। तेज़ी बढ़ी नहीं थी, 92 पॉइंट की ही तेज़ी थी, लेकिन पूरे दिन दबाव देखने को मिला। अंत में पॉजिटिव क्लोजिंग हुई है 0.14% की तेज़ी के साथ। ये बाजार की अच्छी बात है। अब निफ्टी एनर्जी की बात करें, यहाँ पे तेज़ी काफ़ी अच्छी थी, 28,504 के स्तर पे 148 के पॉइंट की तेज़ी थी, यानी 0.52% की तेज़ी, लगभग आधा परसेंट की तेज़ी देखी हमने निफ्टी एनर्जी में। उसके बावजूद भी प्रॉफिट बुकिंग की वजह से सुजलॉन में लोअर सर्किट लग गया। तो देख लो कि स्टॉक की शुरुआत 37.75 पर हुई, शुरुआत ही निगेटिव हुई क्योंकि देख लो कि कल की क्लोजिंग 39.30 के आसपास थी और कल भी लोअर सर्किट लगा था। इंट्राडे में 38.50 का ही भी बना, यानी कुछ ऊपर के लेवल तक स्टॉक गया, कुछ खरीदारी के दम पे स्टॉक में पॉजिटिव माहौल बनने की कोशिश हुई, लेकिन उतनी तेज़ी बन नहीं पाई, दबाव में ही रहा स्टॉक और अंत में 37.35 पर 5% का लोअर सर्किट लग गया। तो जैसे कि आपको पता होगा स्टॉक फिलहाल ए एस एम लिस्ट के स्टेज 4 में है। ऐसे में यहाँ पे या तो अपर सर्किट या लोअर सर्किट ही लगेगा, क्योंकि लगातार स्टॉक दौड़ा तो अब थोड़ा सा लोअर सर्किट भी लगेगा। और अभी फ़िलहाल इसमें इंट्राडे ट्रेडिंग नहीं होती है, सिर्फ आप उसको डिलीवरी बेस ही स्टॉक को ले सकते हैं। और ऐसे में काफ़ी ज़्यादा डिलीवरी बेस जिसने काम किया वो वहाँ पे अपनी प्रॉफिट बुकिंग कर रहे हैं। और आप देख ही सकते हो कि पिछले यहाँ पे सिर्फ एक साल के अंदर देखें तो 366% का इसने बम्पर रिटर्न दिया है। आठ रुपये के आसपास स्टॉक था 22 नवंबर को।
यहाँ पे अगर हम बात करें सिक्स मंथ की तो 295 परसेंट का स्टॉक ने ज़बरदस्त रिटर्न दिया है, यानी 300 प्रतिशत का रिटर्न 9.45 के आसपास स्टॉक था, इस समय 37 के आसपास है। तो आपका जो पैसा है वो चार गुना हुआ है सिर्फ छः महीनों में। ऐसे में प्रॉफिट बुकिंग तो आएगी ही। वन मंथ के हिसाब से यहाँ पे अब सेवनटीन परसेंट की तेज़ी है और देख सकते हो कि स्टॉक अब प्रॉफिट बुकिंग की चपेट में आया है। वैसे देखें तो पंद्रह नवंबर को स्टॉक 40.50 के आसपास था, जहाँ पे फाइव परसेंट के आसपास की तेज़ी बनी थी। फिर 16 नवंबर की बात करें स्टॉक 42.10 के आसपास आया, चार परसेंट की तेज़ी के साथ में। और अगर हम बात करें 17 नवंबर की तो 42.30 के आसपास क्लोजिंग, जहाँ पे पॉइंट फाइव परसेंट की मामूली सी तेज़ी बनी और यहीं से दबाव बनना शुरू हुआ। और फिर 20 नवंबर को 41.35 के आसपास स्टॉक रहा, 2.2 परसेंट की गिरावट के साथ क्लोजिंग दी थी। लोअर सर्किट लगा था लेकिन सर्किट खुल गया था। उसके बाद 21 नवंबर की बात करें तो 39.30 के आसपास क्लोजिंग दी, जहाँ पे 5 परसेंट का लोअर सर्किट लगा और आज फिर से लोअर सर्किट लगा। आज वॉल्यूम कम था, पिछले एक महीने पहले 10 करोड़ का वॉल्यूम था और वन वीक पहले देखें तो यहाँ पे 15 करोड़ के आसपास वॉल्यूम हुआ था, कल 13 करोड़ का वॉल्यूम हुआ था, आज वॉल्यूम 8 करोड़ के आसपास था। और क्योंकि इसके पीछे वजह कि सुबह ही लोअर सर्किट लग गया था। तो पिछले तीन ट्रेडिंग सेशन में देखें तो बारह प्रतिशत की यहाँ पे गिरावट हुई है। तो ये जो गिरावट का माहौल बना उसके पीछे देखें तो जहाँ पे कंपनी की तरफ से जीएम फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर की तरफ से जो मीटिंग अरेंज की गई थी सुजलॉन के लिए, उसको लेकर लोगों के कुछ सवाल निकल कर आए। लेकिन बाद में क्लेरिफिकेशन आया कि ये जो मीटिंग रखी गई है, ये मीटिंग ऑर्गेनाइज की है, ये सिर्फ जो क्वार्टर टू का रिजल्ट है उस रिजल्ट को इन्वेस्टर के सामने प्रेजेंट करने के लिए मीटिंग रखी गई थी, इसका दूसरा कोई रीज़न नहीं था और कंपनी की तरफ से कोई भी बड़ा इसमें फैसला नहीं लिया जा रहा है। तो ये क्लेरिफिकेशन भी आया कि ये मीटिंग नॉर्मल सिर्फ अपने क्वार्टर टू के रिजल्ट को डिस्कस करने के लिए, उनकी जो भी संभावना है उसको जानने के लिए ही यहाँ पे इसको मीटिंग को रखा गया है। अब आप देखो कि जो सीएफओ है हिमांशु मोदी, उनकी तरफ से इंटरव्यू दिया गया, उसमें कहा गया है कि कंपनी लगातार अपनी परफॉर्मेंस को सुधार रही है, अपनी कॉस्ट कटिंग पॉलिसी को आगे बढ़ा रही है, लगातार कॉस्ट को कंट्रोल करने की कोशिश की जा रही है, मार्जिन को बढ़ाने की कोशिश की जा रही है, मेक इन इंडिया के तहत इक्विपमेंट बनाए जा रहे हैं। तो आने वाले समय इसका बेनिफिट और मिलेगा, कंपनी की प्रॉफिट और बढ़ेगी। सितंबर क्वार्टर में कंपनी पूरी तरह से डेट फ्री भी हो चुकी है और 600 करोड़ का उनके पास सरप्लस कैश भी है इस समय, तो काफ़ी शानदार प्रदर्शन किया है। सबसे जो बड़ी बात है कि कंपनी ने 144 थ्री मेगावाट सीरीज़ की एक नई टरबाइन भी लॉन्च की है और ministry of new and renewable energy की तरफ से आप देखें तो उसको रिवाइज लिस्ट मॉडल मैन्युफैक्चरिंग की तरफ से एक सर्टिफाइड किया गया है। इस मॉडल को अब एक तरह सरकार की तरफ से रजामंदी मिली है, ये इसका आप कमर्शियल रूप से प्रोडक्शन शुरू कर पाएंगे और ये जो विंड टर्बाइन नई होगी ये आने वाले समय इनके बिजनेस में और चार चांद लगा सकती है। तो काफ़ी शानदार संभावना आगे बनी हुई है। इसके अलावा जो सबसे बड़ा अचीवमेंट है कि मॉर्गन स्टैनली के ग्लोबल इंडेक्स में इसको शामिल किया गया। अब आप देखो अगर ये तो एक पेनी स्टॉक हुआ करता है, लेकिन अब कंपनी एमएससीआई इंडेक्स के लायक बन चुके हैं, तो इसका मतलब आप समझ ही सकते हो कि इसके अंदर संभावना अब पॉजिटिव बनने लगी है। बहुत सारे जो ग्लोबल इन्वेस्टमेंट फंड है वो भी अब यहाँ पे सुजलॉन में इन्वेस्टमेंट करेंगे। यानी आने वाले समय जल्दी ये लोअर सर्किट का दौर खत्म होगा, फिर एक शानदार तेजी की संभावना बनेगी और फिर यहाँ पे अपर सर्किट भी शुरू हो सकते हैं। ऐसे में जो इन्वेस्टर निचले लेवल पे खरीदारी का मौका तलाश रहे थे वो 35 के आसपास फिर से खरीदारी के बारे में सोच सकते हैं। और ये बात हमने ऑलरेडी पहले भी डिस्कस की है, कल के वीडियो में उससे पहले भी कहा था कि जो short term mid term investor वो प्रॉफिट बुक कर ले, लेकिन लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर आने वाले समय फिर से मौके का फ़ायदा उठा के 35 के आसपास खरीदारी के बारे में सोच सकते हैं। अब आप देख सकते हो कि जो मार्केट एक्सपर्ट है वो इसमें काफ़ी ज़्यादा बुलिश है। यहाँ पे देख लो कि suzlon energy को लेकर यहाँ पे चॉइस ब्रोकिंग की तरफ से देवेंद्र मेहता के हिसाब से आने वाले समय में इसको 51 का रेजिस्टेंस क्रॉस करने के बाद 55 से लेकर 55 के टारगेट देखने को मिल सकते हैं। यानी अब की बार ये जो तेज़ी से आगे बढ़ेगा तो फिर ये 55 तक जा सकता है। तो एक अच्छा मौका है लॉन्ग टर्म में निवेश करने के लिए ये। अब चलते हैं कुछ बड़ी डील की तरफ। तो सुबह नौ बजकर सत्रह मिनट पर thirty seven point five five की प्राइस से यहाँ पे फाइव लाख इलेवन थाउजेंड शेयरों की एक खरीदारी हुई। तो आप देख सकते हो कि सुबह बड़े फंड हाउस ने खरीदारी की है। उसके बाद नौ बजकर अठारह मिनट पर thirty seven point four zero की प्राइस से five lakh thirty nine thousand शेयरों की एक प्रॉफिट बुकिंग हुई। फिर उसी समय नौ बजकर अठारह मिनट पर thirty seven point five zero की प्राइस से five lakh forty nine thousand शेयरों की एक खरीदारी हुई। उसके बाद नौ बजकर बीस मिनट पर thirty seven point three five की प्राइस से six lakh forty six thousand शेयरों की एक बड़ी बिकवाली हुई। फिर उसी समय नौ बजकर बीस मिनट पर thirty seven point three five की प्राइस से करीब टेन लाख ट्वेल्व थाउजेंड शेयरों की एक बड़ी प्रॉफिट बुकिंग और हुई। उसके बाद नौ बजकर छब्बीस मिनट पर thirty seven point thirty three five की प्राइस से five lakh forty five thousand शेयरों की एक बिकवाली और हुई। तो ये आप देख ही सकते हो कि लगातार बिकवाली अभी हुई है, जो इशारा करी है कि बड़े फंड हाउस की यहाँ पे इस लेवल पे प्रॉफिट बुकिंग हो रही है, जल्दी यहाँ पे फिर से एक शानदार संभावना भी बनेगी। इसके बीच में एक चौंकाने वाली खबर निकल कर आई है, जैसे कि सरकार इस समय ग्रीन एनर्जी को फुल प्रमोट कर रही है, रिन्यूएबल एनर्जी के लिए सारे के सारे राहत के द्वार खोले हुए, लेकिन साथ में सरकार की तरफ से जैसे कि इकोनॉमिक ग्रोथ को बूस्ट देना है आने वाले समय, जिस तरह से आने वाले समय और ग्रीन एनर्जी के माध्यम से तो बिजली का इस्तेमाल होगा ही, लेकिन अभी भी उसमें बहुत सारी लिमिटेशन है, चाहे विंड एनर्जी हो या सोलर एनर्जी हो, क्योंकि विंड एनर्जी हवा के बगैर तो विंड से बिजली नहीं बन पाएगी और अगर अंधेरा है तो सोलर पैनल के माध्यम से बिजली नहीं बनेगी। और इसीलिए सरकार चाहती है कि आने वाले समय जो इकोनॉमिक ग्रोथ है उसको बढ़ावा देना है और इंडिया को सुपर पावर बनाना तो कोल बेस्ड पावर प्लांट को भी आगे बढ़ाना होगा। और ऐसे में उन्होंने प्राइवेट सेक्टर के जो बड़े प्लेयर है, जो कॉर्पोरेट हाउस है, उनसे कहा है कि आप कोल बेस्ड पावर प्लांट में भी निवेश कीजिए इस समय। यानी सरकार अभी भी जो है क्लियरली अपना जो विजन क्लियर कर चुकी है कि आने वाले समय इकोनॉमिक ग्रोथ में किसी प्रकार की कमी ना हो, जिस तरह से ऊर्जा की खपत को बढ़ रही है उसको पूरा करने के लिए अभी भी कोल बेस्ड पावर प्लांट की जरूरत पड़ेगी। तो सरकार अभी भी इसको बंद नहीं करेगी, आप समझ सकते हैं।
तो आप ये समझ लीजिए कि ग्रीन एनर्जी को भले ही प्रमोट करें, लेकिन सरकार परंपरागत ऊर्जा को भी आगे लेके चलेंगे। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि ग्रीन एनर्जी को सरकार प्रमोट नहीं करे, बल्कि उसको और ज़्यादा तेज़ी से कर ही रही है सरकार। लेकिन कुछ लिमिटेशन जरूर है, सरकार पॉलिसी में बदलाव भी कर रही है। आने वाले समय इस सेक्टर के लिए प्रचुर संभावना है। लॉन्ग टर्म का नजरिया लेकर निवेश करें, आने वाले समय सुजलॉन आपको मालामाल कर देगा। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर के बारे में ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.